नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सारे लोग? आशा करती हूँ जो जहाँ पर भी हो अपने अपने कर्तव्यों को सच्चाई के साथ और प्यार के साथ निभाने की जी तोड़ कोशिश किए जा रहे हो। और देखो, मैं आज बुधवार की जो कविता हम पढ़ते हैं वो ला चुकी हूँ। एक दिन लेट चल रहे हैं हम, है ना? तो आ, ऐसे अगर बोला जाए तो मैंने अपने पिताजी को एक अनुरोध की थी कि बाबा आप मुझे भूतों के एक भूतों के शीर्षक पे एक कविता लिख के देना। तो जिसका थीम ऐसा है कि जो हमारे बचपन के भूतकाल को जिन वो भूत याद दिला दे। तो इसीलिए बाबा एक कविता मुझे लिख के दी है, दिए हैं और वो भी आधे दिन में <laughs> आधे दिन में नहीं, बहुत कम समय में। कल बताई थी रात को, तो आज मुझे मतलब कल ही रात को दे दिए थे, बहुत रात को। मतलब भूतों की कविता बाबा को लगा शायद कि रात को ही लिखा जाना चाहिए, तो उन्होंने रात को ही लिखे लिखे हैं। तो चलिए पढ़ लेते हैं, जान लेते हैं भूतों की कविता। भूत, लेखक श्री Tinkori Patra. दीपावली के दीप शिखा में, दीपावली के दिव शिखा में जितना भी रोशनी हो, जितना भी रोशनी हो, कान में आता है वो सुनो अमानिशा में भूतों की आवाज। सुन पा रहे हो ना? भूतों की आवाज। चुपके चुपके, जितनी रात गहरी हो उतनी ही बढ़ती है मृदंग की आवाज़ और उसके साथ बढ़ती जाती है भूतों की आवाज़। हो चाहे वो सफ़ेद भूत, हो चाहे वो सफ़ेद भूत, हो चाहे वो काला या लाल, भूत सारे चारों चहु दिशा में, भूत सारे चहु दिशा में। है भैया क्या करे, कर करता रहता है धमाल। माँ काली वो तो बहुत ही कोमल है, बहुत ही लज्जाशीला। एक हाथ में है उनकी तलवार और गले में है मुंडमाला। पदतल में है महादेव, भोले हैं वो बहुत।
वो तो है सोलह आना ही मिट्टी से बने, जितना भी करो उनको अवहेलना। त्रिनयन से देखते रहते हैं वो, खुले हैं उनके आँख, कान, नाक सब। दीपावली की दीपशिखा जितना भी डाले रोशनी, जितना भी जितना भी हो धूम धड़ाका, जितना भी हो धूम धड़ाका, जितना भी हो मीठी चाशनी, जितना भी बजे शब्दबाजी, जितना ही नाचे पुरोहित, भूतों के रब, भूतों की दबदबा बढ़ रहा है देखो। जानते हो क्यों? क्योंकि ठंड है बहुत, ठंड आने लगी है। इसीलिए कोई गले में डाला मफलर तो कोई पहना विंडशीटर, और विंडशीटर पहन के देखो, देख रहे हैं बना है क्या फिटर। सफ़ेद, काला, लाल, पीला, हर किस्म के हैं भूत। हर किसी का अंधेरे में ही देखो दिखा रहा है अपना छटाक भर रूप। पूरे जगत अभी तो है रोशनी से मालामाल। देखो सारे चारों तरफ़ है रोशनी का ही उत्ताल। हर कोई है काली माँ, काली सी माँ की, माँ काली की पैर के तले। हर कोई बैठा अपने हिसाब से चहकते हुए, हर कोई रोशनी से हुए है भरे। वो चाहे लाल भूत हो, वो चाहे काला भूत हो, या वो चाहे नीला भूत हो, है ना? लेकिन हम या हम हो इंसान, हम सारे हैं माँ काली के पदतल में, तो इसलिए हम सारे खुश हैं। तो इसी के साथ आज की भूतों की कविता यहाँ पर ही समाप्त होती है। सही मायने में देखो, ये बच्चों के लिए या छोटे बच्चों या कम उम्र के या वैसे ही चहकते हुए मनोभाव के लिए लिखा हुआ है। मैंने पूरा तो उसका भावानुवाद करने की कोशिश की है, बहुत अच्छा तो नहीं हुआ है क्योंकि मैं समझ पा रही हूँ। मतलब जो फुदकता हुआ जो एक मिठास था वो यहाँ से गायब है। लेकिन हाँ, मैंने कोशिश किया है और ला आखिर में हमें ये पता चला है, चाहे जो जैसे भी हो वो लोग बहुत खुश हैं, है ना? तो अगर ऐसा है तो चलो हर एक के चेहरे पे थोड़ा खुशी हम बना दें और उसके साथ थोड़ा बाल बना देते हैं। अच्छा, अरे वाह, क्या बनाया है हमने भूत, देखो। अच्छा, पीले भूत का भी थोड़ा हंसी डाल देते हैं और उसके साथ उसके बाल, और लाल भूत के साथ भी। तो आज के लिए यहाँ तक ही भूतों की कविता यहाँ पर ही समाप्त होती है। आशा करती हूँ कि भूत, जो भूत हिंदी समझ सकते हैं, वो लोग गुस्सा नहीं हो गए। <laughs> चलो, भाई दूज की ढेर सारी शुभकामनाएं। टाटा।